Books that speak में आप सभी का स्वागत है। पृथ्वी हमारा घर है, लेकिन हमारा ये अद्भुत घर जलवायु संकट के कारण बदल रहा है, यानी कि Climate Change. भारत भर के बच्चे जलवायु परिवर्तन के बारे में अपनी भावनाओं को साझा कर रहे हैं और बता रहे हैं कि ये कैसे उनके आसपास के परिवेश और जीवन को प्रभावित कर रहा है। तेरह चित्रकारों द्वारा चित्रित ये महत्वपूर्ण संदेश पूरे देश के बच्चों की आवाज़ है। उन सभी बच्चों का बहुत बहुत आभार जिन्होंने जलवायु की विकट समस्या पर Pratham Books के सवालों का जवाब देने के लिए समय निकाला। काश आपके सभी जवाबों और पत्रों को इस पुस्तक में जगह दे पाते। तो शुरू करते हैं आज की ये अलग सी कहानी, हमारी आशा जलवायु परिवर्तन पर बच्चे। Original story we hope children on climate change by Pratham Books. ये कहानी का लेखन और चित्रांकन बहुत सारे अलग-अलग राज्य के स्कूल के बच्चों ने किया हुआ है और हिंदी में अनुवाद किया है Rajesh Khar जी ने। इस कहानी का वाचन है Asawari Doshi. धूप से झिलमिलाते समुद्र में जेलीफिश चमकते हैं, बुलबुलें चहचहाती है, लोमड़ियां अपनी पूंछ का कंबल ओढ़े सोती है। कितनी गजब है हमारी ये दुनिया जिसमें हम सब रहते हैं, पर सब बदल चुका है। आज हम ऐसी दुनिया में रह रहे हैं जिसे हम इंसानों ने बदला है। इनमें से कुछ बदलाव हमें दिखते हैं और कुछ नहीं दिखते। अलग-अलग लोगों के लिए जलवायु परिवर्तन का मतलब अलग-अलग है। वर्षा का पानी जो बाढ़ बनकर उनके घरों में घुस आया, हिम जो हिमस्खलन बनकर उन पर टूटा, जंगलों की आग जो दानव बनकर फुफकारती रही, गर्म होता समुद्र जिसने तट को निगल लिया, दहकता सूरज जिसकी गर्मी ने फसलों को झुलसा डाला। ये चित्र का चित्रांकन किया है Canato Jimo ने। ये बातें इस बात का संकेत है कि कहीं कुछ गड़बड़ है। संकेत है कि समय रहते हमें चीज़ों को तुरंत ठीक करना पड़ेगा, भूल को सुधारना होगा। मिलजुल कर हम अपनी पृथ्वी को दोबारा स्वस्थ बना सकते हैं और सभी के लिए एक अच्छी दुनिया बना सकते हैं। जलवायु परिवर्तन मनुष्य के लालच का खतरनाक परिणाम है। ये लिखा है Abhivakti Mishra, उम्र सोलह बरस, नेवी बाल विद्यालय, पोर्ट ब्लेयर, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, दक्षिण फाउंडेशन। हम देख रहे हैं कि तापमान बढ़ने से समुद्र का जलस्तर बढ़ रहा है, हमारे द्वीप पर जीना मुश्किल हो जाएगा। ये लिखा है Shabnam Biswas, उम्र तेरह वर्ष, भारतीय विद्या भवन मंडल पब्लिक स्कूल, मधुपुर, डिगलीपुर, उत्तर अंडमान द्वीप, दक्षिण फाउंडेशन। और यहाँ के चित्र बनाए हैं Prabha Mallya. जब पृथ्वी का तापमान बढ़ता है तब समुद्र उस गर्मी को सोख लेते हैं जिससे उनका जल स्तर बढ़ जाता है। पानी गर्म होने के कारण हिमनद और हिमखंड पिघलने लगते हैं और समुद्रों का जल स्तर बढ़ जाता है। जब पानी गर्म हो जाता है तब प्रवाल भित्तियों का रंग उतर जाता है और वे मरने लगते हैं। प्रशांत महासागर के द्वीपों तुवालू, किरिबाटी और नोरू आदि में रहने वाले वन्य प्राणी और लोग जलवायु परिवर्तन के पहले पहल शिकारों में से है। भारत के अपने अंडमान और निकोबार द्वीप समूह भी शायद वर्ष 2100 तक बसने लायक नहीं बचेंगे। दुनिया के 40 से अधिक द्वीप राष्ट्र एकजुट हुए हैं ताकि लोगों को ध्यान इस तथ्य की ओर खींचा जा सके कि इन देशों के नागरिक उनके द्वीपों के पानी में डूबने के बाद जलवायु परिवर्तन द्वारा पीड़ित शरणार्थी बन जाएंगे। अभी सुनते हैं Sathvik से, उम्र पंद्रह, एसवीएस उच्च विद्यालय, Agumbe, Karnataka, Kalinga centre for rain forest ecology. Satvik कहता है, मेरे घर के पास एक झील है जिसमें केवल मानसून के दिनों में पानी रहता है, शेष दिनों में ये गर्मी के कारण सूखी रहती है। ये चित्रांकन किया है David Yambem ने। समूचे दक्षिण भारत में अगुम्बे गांव से सबसे अधिक वर्षा होती है, परंतु जलवायु परिवर्तन के कारण अब वर्षा अनियमित हो गई है। यदि मानसून जल्दी या देर से आए तो कोई है जो इसके बारे में हमें बताएगा। सुंदर मालाबार उड़ने वाले या ग्लाइडिंग मेंढक वर्षा ऋतु में प्रजनन के लिए बाहर निकल आते हैं। वे सरिताओं के ऊपर तैरते हुए फेनीले घोंसलों में अंडे देते हैं। इस तरह से जब नन्हे नन्हे मेंढक के बच्चे पैदा होते हैं तो सीधे पानी में पहुंच जाते हैं। यदि आप मेंढकों की आवाज़ों को ध्यान से सुने तो पता चल जाएगा कि सरिता में पानी बहुत कम है या बहुत ज़्यादा है। ज़रा ऐसी दुनिया की कल्पना कीजिए जहां मेंढक के बच्चे पैदा ही नहीं हो पाते और हम मेंढकों के अनोखे टर टर से वंचित हो जाते हैं। अभी आगे लिखा है Yash Rajendra Dole, उम्र तेरह बरस, धनोरा, महाराष्ट्र, अभियान नालंदा पुस्तकालय। यश कहता है, हमारे गांव के नलों से पानी नहीं आता, मुझे मम्मी के साथ पानी लाने के लिए बहुत दूर चलकर जाना पड़ता है। ये चित्रांकन किया है Arati Kumar-Rao ने।
भूमिगत जल का स्तर गिर रहा है क्योंकि ज़रूरत से ज़्यादा पानी ज़मीन के नीचे से निकाला जा रहा है। लोग इतना ज़्यादा पानी निकाल रहे हैं कि वो वर्षा के जल से दोबारा नहीं भर पाता। सूखे या अनियमित वर्षा की स्थिति में हालात और बिगड़ जाते हैं। पीने के पानी की कमी से लड़कियां और महिलाएं सबसे अधिक प्रभावित होती है। उन्हें परिवार के लिए 20-20 किलोमीटर दूर से चलकर पानी लाना पड़ता है। कई बार उन्हें हर दिन ऐसा करना पड़ता है और दिन में कई बार पानी ढोना पड़ता है। अब समुदाय साथ मिलकर सूखे की इन स्थितियों से मुकाबला करने के लिए पानी के स्रोतों के बेहतर प्रबंधन के लिए आगे आ रहे हैं। वे भूमिगत जल को बढ़ाने, कपास और गन्ने की जगह ज्वार, बाजरा जैसी अपने क्षेत्र की देसी फसलें उगाने और कड़ी गर्मी के दिनों के लिए वर्षा के पानी को बचाने जैसे काम कर रहे हैं। अभी देखते हैं Dilip Mashya क्या कहना चाहता है। उसकी उम्र है तेरह, टैमरिन ट्री स्कूल, डहाणू, महाराष्ट्र से। हमारा गांव पहले जंगल जैसा दिखता था, पर अब वैसा नहीं दिखता। चित्रांकन किया है द बिग फैट Bao. क्या आपको पता है कि पेड़ किसी नगर के तापमान को 12 डिग्री सेल्सियस तक कम कर सकते हैं? फिर भी दहानू में कारखानों की जगह बनाने के लिए जंगल काटे जा रहे हैं, जिससे वैश्विक तापमान और भी बढ़ेगा। ये उस विशेष अतिथि के लिए बुरी खबर है जो इस तटीय नगर में आता है। प्रत्येक वर्ष ऑलिव रिडली कछुए डहाणू तट पर अंडे देने के लिए आते हैं। कोई नहीं जानता कि अंडों से मादा कछुए पैदा होंगे या नर। ना तो कछुए जानते हैं और ना ही अंडे। यदि मौसम ठंडा रहा तो नर कछुए पैदा होंगे और अगर गर्मी रही तो मादा। वैश्विक तापमान बढ़ने के कारण नर से अधिक मादा पैदा होंगे, जिससे ऑलिव रिडली कछुओं की कुल आबादी का नाजुक संतुलन बिगड़ जाएगा। उसके बाद Pooja Bhadoria, उम्र पंद्रह, महात्मा गांधी सैनिक इंटर कॉलेज, पांचे गांव, इटावा, उत्तर प्रदेश से है, घड़ियाल इकोलॉजिकल प्रोजेक्ट। ये कहना चाहती है कछुए मर रहे हैं। चित्रांकन किया है Archana Sreenivasan. लाल सिर वाला बाटागुर कछुआ चंबल नदी के रेतीले तट पर धूप सेक रहा है। ये कछुए इतने दुर्लभ है कि पूरी दुनिया में 500 से भी कम जीवित बचे हैं। क्यों? क्योंकि उनका बेतहाशा शिकार हुआ है और वे मछुआरों के जालों में फंसकर मर जाते हैं। जिस नदी की रेत में वे अंडे देते हैं वो रेत अन्य कामों के लिए निकाली जा चुकी है। यहाँ तक कि पानी भी नहीं बचा जो उनके लिए जीवनदायी है। जलवायु परिवर्तन से गर्मी बढ़ी है और नदियाँ सूख गई है, जिससे कई अन्य प्राणियों का भी जीवन प्रभावित हुआ है, जैसे घड़ियाल जो ताज़े पानी में रहने वाला जीव है।
इसकी आबादी सन 1940 के मुकाबले अट्ठानवे प्रतिशत तक कम हो गई है। चंबल नदी के क्षेत्र में लोग अब कछुओं और घड़ियालों को लुप्त होने से बचाने की भरसक कोशिशों में जुटे हैं। एक एक अंडा बचाना जरूरी है। अभी देखते हैं Ronak Kumar, उम्र पंद्रह साल, सिकंदरपुर हरियाणा से है। द कम्युनिटी लाइब्रेरी प्रोजेक्ट ये क्या कहना चाहता है? जलवायु परिवर्तन जीवों और मनुष्यों से उनका आवास छीन लेता है। चित्रांकन किया है Rohan Dahotre ने। सदियों तक हरियाणा के पास के मैदान हिरणों की एक प्रजाति काले हिरण या ब्लैक बक का आवास रहे हैं। घास के मैदान जंगलों की तरह ही वन्य जीवों और अन्य चीजों के धनी होते हैं। ये वायुमंडल से ढेर सारा कार्बन डाइऑक्साइड भी सोखते हैं, परंतु घास के मैदानों को अक्सर बंजर भूमि जैसा मान लिया जाता है। उन पर गैर कानूनी कब्जा करके खेत, मकान और कारखाने बना दिए जाते हैं। उनको चीरती हुई सड़कें और रेल की पटरियां बिछा दी जाती है। बढ़ती हुई गर्मी और सूखे के कारण घास के मैदान और काले हिरन दोनों खतरों में पड़ गए हैं। एक को बचाने का मतलब है दूसरे को बचाना। अभी Atharva Raut, उम्र पंद्रह, अक्षरा हाई स्कूल, मुंबई, महाराष्ट्र, सुनते हैं ये क्या कहना चाहता है। मेरे फेफड़े थक गए हैं। चित्रांकन किया है Karunya Baskar ने। मुंबई दुनिया के सबसे ज्यादा प्रदूषित नगरों में से एक है। कल कारखानों और वाहनों से निकलने वाला और कचरा जलाने का धुआं, निर्माण गतिविधियों से उठती धूल और बिना उपचार का जल मल समस्या को और गंभीर बनाते हैं। शुक्र है कि मुंबई के प्राकृतिक तटरक्षक, वहाँ के मैंग्रोव जंगल किसी भी अन्य पारिस्थितिक तंत्र के मुकाबले आठ गुना अधिक कार्बन डाइऑक्साइड सोखते हैं। जलवायु परिवर्तन, मिट्टी की कटान और बाढ़ रोकने की हमारी लड़ाई में ढाल का काम करते हैं। जलवायु परिवर्तन के कारण बढ़ते हुए चक्रवाती तूफानों, सुनामी और हद से ज्यादा बिगड़ी हुई मौसमी परिस्थितियों में वे हमारे बचाव की अग्रिम पंक्ति में आते हैं। अभी सुनते हैं Lakshika Soni, उम्र 16 साल, राजकीय उच्च विद्यालय Mocha, Madhya Pradesh, last wilderness foundation. तो लक्षिता हमें क्या कहना चाहती है? मुझे जलवायु परिवर्तन से बदली हुई दुनिया में अपने भविष्य की चिंता सताती है। यदि ऐसा ही चलता रहा तो हमारी पीढ़ियों के लिए कुछ भी बाकी नहीं बचेगा। सही बात है ना? चित्रांकन किया है Sudarshan Shaw.
जंगलों और नदियों के बिना हमारा कोई भविष्य नहीं है और उनको बचाने के लिए हमें बाघ को बचाना होगा। बाघों को अम्ब्रेला स्पीशीज कहा जाता है, क्योंकि अगर हम बाघ की कल्पना छतरी लिए हुए करें तो उस छतरी के नीचे उसका अपना आवास, जंगल, पेड़ पौधे, जीव जंतु, उसमें बहने वाली नदी और उसके किनारे बसने वाले आदिवासी होते हैं। दुनिया भर में और भारत में भी आदिवासी और मूल निवासी अपने निवास के जंगलों और उनके वन्य जीवों के बचाव में सबसे आगे रहे हैं, परंतु इन लोगों को अक्सर अपने जंगलों से बेघर होना पड़ता है। इस तरह जंगल की भूमि खदानों और कृषि की जगह बन जाती है, जिससे नदियां और वन्यजीव खतरे में पड़ जाते हैं। मूल समुदायों के अधिकारों की रक्षा की जानी चाहिए ताकि वे अपने घरों में जी सके जो घने जंगलों के भीतर स्थित होते हैं। Mehran Shafi, उम्र बारह, हाजी पब्लिक स्कूल, डोडा, जम्मू और कश्मीर। सुनते हैं मेहरान हमसे क्या कहना चाहता है। मैं पृथ्वी पर अपने भविष्य को लेकर परेशान हूँ क्योंकि हम बच्चों को ही सबसे ज़्यादा कष्टों का सामना करना पड़ेगा। साथ ही मैं अपनी धरती के लिए भी दुखी हूँ। चित्रांकन किया है kanak shashi ने। वैश्विक तापमान में बढ़ोतरी से हिमालयी क्षेत्र दुनिया में सबसे अधिक तेजी से गर्म हो रहा है। पिघलती हुई बर्फ के पानी से झीलें बनती है, जिनके ज़्यादा भरकर नीचे बहने पर हिमस्खलन और भूस्खलन होते हैं। बिना चेतावनी के आकस्मिक बाढ़ आती है। ये अपने रास्ते में पड़ने वाली हर चीज़ को नष्ट कर देती है, चाहे गांव हो, खेत हो, जीव जंतु या लोग हो। हालांकि जलवायु परिवर्तन के प्रभाव से होने वाले प्रचंड मौसमी बदलाव से सभी का जीवन प्रभावित होता है, पर इनसे बच्चों को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचता है। बच्चों को जीवन में अपने नाना नानी, दादा दादी के मुकाबले तीन गुना ज़्यादा मौसमी तबाही का सामना करना पड़ेगा। सुनते हैं Bethany क्या कह रही है। उम्र है दस साल, Hope Centre School of Music and Performing Arts, Dimapur, Nagaland से। प्यारी पृथ्वी, मैं तुम्हें इस जलवायु परिवर्तन से बचाने की कोशिश करूंगी। शाबाश Bethany. चित्रांकन है Ogin Nayam. प्रतिवर्ष नागालैंड में अमूर बाजों का स्वागत होता है, जो अफ्रीका से एशिया तक अपनी बाईस हजार किलोमीटर की यात्रा करके यहाँ पहुंचते हैं। पंगटी गांव के आसपास लाखों की संख्या में इन्हें घोंसले बनाते और अंडे सेते देखा जा सकता है। पहले इनका खूब शिकार होता था, पर अब स्थानीय लोग इनका संरक्षण करते हैं और इन पर गर्व करते हैं। पर नागालैंड एक और तरह के पलायन का साक्षी बन रहा है, जो मौसम के बदलाव से पैदा होने वाली समस्याओं के कारण हो रहा है।
बेमौसम बारिश से खेती का चक्र बुरी तरह प्रभावित हो रहा है। इसके कारण ज़्यादा से ज़्यादा लोग अपने गांवों को छोड़कर जा रहे हैं और जलवायु परिवर्तन के कारण शरणार्थी बन रहे हैं। अभी देखते हैं Poorna Nama, उम्र चौदह, फतेह पब्लिक स्कूल, सवाई माधोपुर, राजस्थान से। पूर्णा हमें क्या कहना चाहती है? प्यारी पृथ्वी, मुझे एक घर देने के लिए शुक्रिया। चित्रांकन Priya Kuriyan. व्हेल पर चिपकने वाले नन्हे जीव बार्नेकल के लिए व्हेल उसका घर है। हर्मिट केकड़े के लिए एक खोल उसका घर है। आर्किड के लिए पेड़ उसका घर है। पेड़ के लिए जंगल उसका घर है। तेंदुए के लिए एक शहरी वन घर हो सकता है। तितली के लिए बगीचा उसका घर है। मकड़ी के लिए खिड़की का कोना घर हो सकता है। छिपकली के लिए मकान की दीवार घर हो सकती है। हर एक घर का अपना महत्व है और पृथ्वी हम सभी का घर है। रिद्धिमा पांडे, जलवायु कार्यकर्ता, भारत, ये कहना चाहती है, मैं सभी बच्चों का भविष्य बचाना चाहती हूँ और आने वाली पीढ़ियों के सभी लोगों का भी। Mahesh Nayak, उम्र चौदह, V G K K school, B R hills, Karnataka, ये कहना चाहता है, मैं जंगलों की संपत्ति को बढ़ाऊंगा। मैं नहीं चाहता कि भविष्य में कोई ध्वनि प्रदूषण या जल और वायु प्रदूषण हो। यहाँ पे चित्रांकन किया है बाबा किकी ने। Ayush Jadhav, उम्र ग्यारह, अक्षरा हाई स्कूल, मुंबई, महाराष्ट्र, ये कहना चाहता है, यदि जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए मैं कुछ भी कर पाता तो वर्षा को भाप बनाकर उड़ा देता और खेल की घंटी जारी रखता। ग्रेटा थनबर्ग, जलवायु न्याय कार्यकर्ता, स्वीडन से। ग्रेटा कह रही है, होमोसेपियंस अभी असफल नहीं हुए हैं। हाँ, हम नाकाम हो रहे हैं, लेकिन अभी भी हमारे पास स्थिति को बदलने का समय है। हम सब सही कर सकते हैं। Abhiraj, उम्र सोलह, अक्षरा हाई स्कूल, मुंबई, महाराष्ट्र। Abhiraj कहना चाहता है, जलवायु परिवर्तन किसी ज़ोंबी विनाश जैसा है जो थमता ही नहीं। शीए बैस्टिंडा, जलवायु न्याय कार्यकर्ता, मेक्सिको। हम पृथ्वी पर जीवन की देखभाल के लिए है, साथ ही एक दूसरे की देखभाल के लिए भी। बदलाव का समय आ गया है। बच्चे आगे बढ़कर अपनी निराशाओं के बारे में बता रहे हैं और एक आशावान भविष्य के लिए बेहतर निर्णय लेने पर जोर दे रहे हैं। अब समय है कुछ करने का, चीज़ों को सही करने का, बच्चों की सुनने का, आपकी बात सुनने का। मिलजुल कर हम धरती को फिर जीवित कर सकते हैं और अपने लिए एक बेहतर दुनिया बना सकते हैं। चित्रांकन था Canato Jimo.
ये थी बच्चों की आवाज़ पर्यावरण को बचाने के लिए। और ऐसी बहुत सारी कहानियाँ सुनने के लिए booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, यूट्यूब पर और अलग अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। वेबसाइट www.booksthatspeak.com। मिलते हैं और एक अगली कहानी में, तब तक बाय बाय, धन्यवाद।